जय हिंद, welcome back to Vijaypath Education Palampur. आप सभी का Vijaypath Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक स्वागत है। आज हम एक Current Affair का सेशन जो है वो कवर करने वाले हैं, जिसमें पूरा का पूरा अगस्त मंथ का जो हमारा Current Affair रहेगा अगस्त दो हज़ार तेईस का, उसका पूरा का पूरा एक निचोड़ जो है हम निकालने वाले हैं। सो, जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिए आप इस क्लास को। ये हमारी आज की क्लास अगस्त दो हज़ार तेईस, जिसमें आज हम Current Affair को कवर करेंगे, आपके लिए बाइलिंगुअल में रहने वाली है, हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपको इसकी पी डी एफ भी प्रोवाइड करवाई जाएगी। हमारी एप्लीकेशन Vijaypath गवर्नमेंट एग्जाम के ऊपर भी आपको ये क्लास देखने को मिलेगी। प्ले स्टोर से आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, साथ में यूट्यूब के ऊपर भी आपको ये क्लास देखने को मिलेगी। तो एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए, हम इसको स्टार्ट करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले Current Affair की हम बात करेंगे। Current Affair में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपको आज का हमारा एक Current Affair देखने को मिलेगा और पूरा का पूरा जो हमारा अगस्त मंथ है उसका हम एक कंप्लीट सेशन जो है वो आज आपके लिए लेके आए हैं। अगस्त दो हज़ार तेईस का हमारा ये Current Affair जो है वो रहने वाला है। डेली हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स में जो है वो आपको अगस्त मंथ का Current Affair भेजा जाता है डेली टू डेली। लेकिन हमारा जो सेशन रहने रहेगा ऑनलाइन का सेशन, उसमें हम कंप्लीट अगस्त दो हज़ार तेईस के ही Current Affair की बात करेंगे। जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो उनको हम साथ में डिस्कस करेंगे। किसी भी ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर के ऊपर जो है वो कॉल कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहला क्या था, बिल्कुल शॉर्ट में हम जो है वो इसको डिस्कस करने वाले हैं। हमारे जो Current Affair के सेशन रहने वाले हैं, जो आपको Vijaypath Education लेके आता है, उसकी सबसे खास बात क्या है, जो सबसे पहले हमारे Current Affair रहेंगे उसमें हमारे Current Affair जो है वो एक डिटेल वाइज रहने वाले हैं। सबसे पहले जो हमारे Current Affair रहेंगे डिटेल वाइज रहेंगे। सेकंड नंबर पे हमारे एम सी क्यू वाइज रहेंगे, जो सेकंड नंबर पे आएंगे उसमें हम एम सी क्यू डिस्कस करेंगे, और जो थर्ड नंबर पे रहेंगे उनमें हम वन लाइनर को कवर करेंगे। तो तीनों ही मोड में हम Current Affair को कवर करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले क्या है, सेबी कॉर्पोरेट ऋण बाजार विकास कोष की करेगा स्थापना। तो अभी हाल ही में जो है वो सेबी ने, जिसको भारतीय प्रतिभूति और विनियम बोर्ड के नाम से, सेबी के नाम से हम जानते हैं, उन्होंने जो है अभी हाल ही में एक ऋण विकास कोष की जो है वो अभी हाल ही में जो है वो स्थापना की है। ये आपको पता होना चाहिए। बाकी साथ साथ में जो है वो आप इसको कवर कर सकते हैं डिटेल से। आपके पास ये जो सारी की सारी चीजें जो है वो यहाँ पर लिखी गई हैं।
उसके बाद जो है वो भी हाल ही में इंग्लैंड के जो तेज गेंदबाज है स्टुअर्ट ब्रॉड ने अभी जो है वो संन्यास लेने की जो है वो घोषणा कर ली है। यहाँ पे डिटेल इनकी काफी दी गई है कि इन्होंने जो है वो पांचवा एशिया टेस्ट जो है वो आखिरी मैच उन्होंने क्रिकेट अपने करियर में जो है वो खेला है और छह सौ से ज्यादा विकेट लेने वाले जो है वो दूसरे सबसे तेज गेंदबाज जो है ये बने हैं। तो ये जो है इन इंग्लैंड के स्टुअर्ट ब्रॉड ने जो है ब्रांड ने इन्होंने जो है वो अपना आ, आ, क्रिकेट का करियर जो है वो उसको जो है वो पूरा कर लिया और अब जो है वो संन्यास लेने की घोषणा कर ली है। अभी हाल ही हम हमारा जो है वो एच पी पटवारी का जो है नोटिफिकेशन जो है वो आउट हुई है कि जल्दी ही आठ सौ चौहत्तर पोस्टें जो है वो आपको हिमाचल पटवारी की देखने को मिलेंगी। तो उनमें भी आपका जो है वो सी ई टी पहले एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका जो है वो रहने वाला है। ज्यादा चांस जो है उसी के लग रहे हैं जो नई अभी समिति बनी है, तो उसमें हमारा कहीं ना कहीं पे हिमाचल का, इंडिया का इंटरनेशनल Current Affair जो है वो ज्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपटीशन काफी ज्यादा है, तो कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन आपके लिए जो है वो बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिग्गज उद्योगपति रतन टाटा को मिलेगा महाराष्ट्र सरकार का पहला उद्योग रत्न अवार्ड। तो देखिए इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि महाराष्ट्र सरकार का पहला उद्योग रत्न जो है, उद्योग रत्न अवार्ड जो है वो किसको दिया जा रहा है, जो भारत के सबसे बड़े उद्योगपति है रतन टाटा जी को। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब महाराष्ट्र की बात करते हैं, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है, तो एकनाथ शिंदे। एकनाथ शिंदे जो हैं वो वहां के मुख्यमंत्री हैं और उप मुख्यमंत्री का नाम क्या है, देवेंद्र। उसके बाद अन्य जो भी मंत्री हैं उनके सहयोग से जो है वो भारत के सबसे बड़े उद्योगपति रतन टाटा जी को जो है वो महाराष्ट्र सरकार की ओर से पहला जो है उद्योग रत्न अवार्ड जो है वो दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने लखनऊ में लॉन्च किया सी एम कमांड सेंटर। तो क्वेश्चन आपका किस प्रकार से बनेगा, अभी हाल ही में किस प्रदेश में जो है वो सी एम कमांड सेंटर जो है वो शुरू किया गया है? तो ये जो है ये यू पी में शुरू किया गया है। यू पी के मुख्यमंत्री आपसे पूछा जा सकता है, योगी आदित्यनाथ जी जो हैं वो वहां के क्या हैं, मुख्यमंत्री हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहीं से भी आपका क्वेश्चन जो है वो बन सकता है आपके एग्जाम के लिए। अब देखिए अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने जो है वो साक्षरता को बढ़ाने के लिए, यानी कि इंडिया के लिटरेसी रेट को, ताकि हमारा इंडिया जो है वो एक पढ़े लिखे की श्रेणी में आए। जैसे बिहार है तो उसका लिटरेसी रेट कम है, जैसे कि हिमाचल में चंबा है उसका लिटरेसी रेट सबसे कम है, यानी कि पढ़े लिखों की संख्या क्या है, कम है। डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में सबसे ज्यादा क्या है, पढ़े लिखे हैं। तो वैसे ही उस लिटरेसी रेट को बढ़ावा देने के लिए जो है अभी हाल ही में एक मोबाइल ऐप जो है वो लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है, U L L A S. ये जो है अभी हाल ही में, अब इसका नाम क्या है, understanding life long learning for all in society. ये इसका जो है वो फुल फॉर्म है, ये आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है।
आपको या तो नोट्स बनाने हैं या फिर आप इसकी पी डी एफ जो है वो हमारे ऐप के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप में भी आपको इसकी पी डी एफ मिल जाएगी, टेलीग्राम में भी आपको इसकी पी डी एफ मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ओडिशा में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने डिवाइड डिवाइन लाइट हाउस की रखी आधारशिला। तो अभी हाल ही में जो है वो हिमाचल के जो सॉरी इंडिया के जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, उन्होंने जो है एक भवन की जो है वो एक स्थापना की है, उसका नाम क्या रखा गया है, डिवाइन लाइट हाउस। अब ये है क्या, तो देखिए इसमें बताया गया है कि जो ब्रह्मा कुमारी जी का जो विश्वविद्यालय है उसकी जो है वो एक नया एक थीम जो है उसके अकॉर्डिंग जो है वहां पे एक भवन जो है वो बनाया जाएगा। और ये किस थीम के ऊपर काम करेगा, तो थीम दी गई है सकारात्मक परिवर्तन का वर्ष, यानी कि पॉजिटिव थिंकिंग जो है वो एक मनुष्य के अंदर जो है वो आनी चाहिए। तो इसी के बीच में जो है वो उड़ीसा में, कहाँ पे, उड़ीसा में जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा जो है वो इसकी आधारशिला रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पी एम मोदी ने किसानों के लिए लॉन्च किया सल्फर कोटेड यूरिया गोल्ड। तो देखिए आप सभी जानते हैं कि कुछ टाइम पहले जो यूरिया भारत में उपयोग में लिया जाता था, जो कि एक सॉलिड फॉर्म में, दानेदार की फॉर्म में आता था, अब उसको जो है वो एक लिक्विड की फॉर्म में चेंज कर दिया है। वैसे ही काफी अच्छी स्कीम जो है वो किसानों के लिए लेके आए हैं भारत सरकार। और कौन सा यूरिया लॉन्च किया है, सल्फर कोटेड यूरिया गोल्ड। अब ये किस चीज में हेल्प करता है, तो देखिए ये आपको बताया है सल्फर, सल्फर साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन भी आपका बनेगा। सल्फर क्या काम करता है, सल्फर से लेपित है जो मिट्टी की गुणवत्ता में सुधार करने के लिए, यानी कि जो मिट्टी की गुणवत्ता है उसके उसकी बढ़ोतरी के लिए जो है वो सल्फर जो है वो मुख्य रूप से उपयोग में लिया जाता है। साथ में नाइट्रोजन का भी उपयोग जो है वो उसमें किया जाता है उसकी ग्रोथ के लिए। तो ये उसके अंदर सारी की सारी चीजें डाली जाती हैं, उसको जो है वो सल्फर कोटेड एस यू के नाम से जो है वो हम जानते हैं। अब किसने इस किसने जो है वो इसको बनाया है, तो बताया गया यूरिया राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर लिमिटेड, जिसका आर सी एफ जो है वो नाम है, उस कंपनी के द्वारा जो है इसको बनाया गया है। और मेन उद्देश्य क्या है इसका, किसानों के लिए इनपुट लागत को कम करना, ताकि जब भी हम फसलों को उगाते हैं उनकी पैदावार के लिए जो है वो काफी ज्यादा खर्चा जो है वो किसानों के द्वारा किया जाता है। उनकी ग्रोथ के लिए, उनकी हेल्थ के लिए, जो भी हम फसल उगाते हैं उनकी प्रॉपर एक न्यूट्रिशन जो है वो होनी चाहिए। तो उनके खर्चे को कम करने के लिए, न्यूट्रिशन ज्यादा हो लेकिन किसानों का खर्चा कम हो, उसके लिए भारत सरकार ने सल्फर कोटेड यूरिया जो है वो अभी हाल ही में लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, भारत पहली बार विश्व कॉफी सम्मेलन की करेगा मेजबानी। तो देखिए भारत में सबसे ज्यादा जो कॉफी है वो कर्नाटक में उगाई जाती है। वर्ल्ड लेवल की बात करें तो ब्राजील में। अब इंडिया को चांस मिला है, आप सभी जानते हैं जी ट्वेंटी का जो है वो इंडिया को क्या बनाया गया है, अध्यक्ष बनाया गया है। तो वैसे ही भारत में पहली बार जो विश्व कॉफी सम्मेलन है उसकी मेजबानी किसको दी गई है, हमारे प्यारे भारत को दी गई है। तो इसमें क्या बताया गया आपको, ये जो है ये पच्चीस से अट्ठाईस सितंबर को जो है वो बेंगलुरु में आयोजित किया जाएगा। हमारे भारत में ही बेंगलुरु में इसका आयोजन होना है, अभी होगा ये पच्चीस से अट्ठाईस सितंबर को। और ये जो है वो कॉफी व्यापार तथा कॉफी उत्पादक जो है उनकी बढ़ोतरी के लिए जो है वो ये मुख्य रूप से जो है वो काम करेगा। इसके बाद ये आपको बताया गया है कि ये जो है वो कौन से नंबर पे इसका आयोजन किया जा रहा है, पांचवी बार इसका आयोजन किया जा रहा है। इससे पहले दो हज़ार एक में, दो हज़ार पाँच में, दो हज़ार सोलह में, ठीक है, और दो हज़ार दस में, तो ये चार बार जो है इसका आयोजन किया गया है। लेकिन अब जो है वो छठवीं बार अगर मैं बात करूं तो दो हज़ार तेईस में दो हज़ार तेईस में जो है वो हमारे इंडिया को मौका मिला है कि वो क्या करवाए, विश्व कॉफी सम्मेलन जो है वो करवाए। ठीक है जी। नेक्स्ट अब थोड़ा सा एम सी क्यू के ऊपर भी हम बात करेंगे। जो हमने अभी तक एम सी क्यू आ, मैंने आपको बताए थे कि तीन लेवल के अकॉर्डिंग हम जो है वो आ, आ, इस सेशन को कवर करेंगे। अब अभी तो जस्ट हमारा ये करंट अफेयर स्टार्ट हुआ, थोड़ी सी लंबी क्लास हमारी चलेगी। कुछ हमने जो अभी क्वेश्चन डिस्कस किए उन्हीं के रिलेटेड इसमें कुछ एम सी क्यू रहेंगे। तो देखिए, हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने किसे पहला उद्योग रत्न अवार्ड देने का फैसला लिया है? तो मैंने अभी आपको बताया किसको देंगे, रतन टाटा जी को जो है वो ये दिया जाएगा। ठीक है जी। अब रतन टाटा जी को जो है वो सबसे बड़े नागरिक पुरस्कारों में से उनको अवार्ड दिया गया है। फिर दो हज़ार आठ में पद्म विभूषण और दो हज़ार में पद्म भूषण से जो है वो सम्मानित किया गया है। ठीक है जी। तो तीन जो है वो हमारे मुख्य रूप से अवार्ड होते हैं, भारत रत्न है, पद्म विभूषण है, पद्म भूषण है। ठीक है। नेक्स्ट है भारत का पहला मत्स्य पालन अटल इक्यूबेशन सेंटर जो है वो किस राज्य में स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो कहां पर ये किया जाएगा? मछलियों से संबंधित ये चीज बताई गई है, तो कहां किया जाएगा? ये केरल में किया जाएगा। तो Kerala University of Fisheries and Open Study जो है वो इसको जो है वो एक इसका सेंटर जो है वो स्थापित करने वाला है, आपको पता होना चाहिए। पूरे एशिया की अगर मैं बात करूं, पूरे भारत की नहीं पूरे एशिया की अगर मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा जो मछली पालन है वो कहां पर है? हमारे बिलासपुर में किया जाता है। हिमाचल के डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में एक जगह है, दियोली नामक स्थान है, वहां पर सबसे ज्यादा जो है वो मछली पालन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, किस शहर में दुनिया के सबसे बड़े म्यूजियम युगे युगीन भारत का निर्माण किया जाएगा? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका।
किस शहर में दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम जो है वो बनाया जा रहा है और उसका नाम क्या रखा गया है? युगे युगीन भारत। युगे युगीन भारत जो है कहां पर बनाया जाएगा? नई दिल्ली में बनाया जाएगा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में दुनिया का, दुनिया की बात कर रहे हैं, भारत की नहीं, एशिया की नहीं, यूरोप की नहीं, पूरे दुनिया की बात कर रहे हैं कि युगे युगीन भारत जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा जो है क्या बना रहा है, म्यूजियम बनाया जा रहा है। और इस इस म्यूजियम में अलग अलग थीम्स पर आधारित कितने ब्लॉक रखे जाएंगे? आठ ब्लॉक रखे जाएंगे। अब इसके ऊपर मैंने फोकस क्यों किया है? क्योंकि आपके एग्जाम में कई बार क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जाता है कि जो जयपुर में हवा महल में हवा महल है उसमें कितनी खिड़कियां हैं। तो देखिए अगर हवा महल की खिड़कियों से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है तो जब दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम अगर आपका हमारे भारत में बनाया जा रहा है दिल्ली में, तो उसका भी क्वेश्चन आपके लिए आ सकता है कि कितने ब्लॉक जो है वो वहां पर बनाए गए हैं। तो आठ ब्लॉक जो है वो वहां पर बनाए गए हैं। अब इसकी खासियत क्या है? ये पांच हजार साल के इतिहास को जो है वो बताएगा। म्यूजियम में कौन सी चीजें रखी जाएंगी? जो पांच हजार साल पुरानी कोई चीजें हुई हैं उनके रिलेटेड डाटा जो है वो यहाँ पर जो है वो रखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय सहकारी उपयोगिता महासंघ ने किस ई कॉमर्स स्टार्टअप के साथ जो है वो समझौता किया है? तो <clears throat> किसके साथ समझौता किया है? मैजिक कैपिन ने, मैजिक कैपिन के साथ जो है वो समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व रेंजर दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो रेंजर दिवस जो है वो मुख्य रूप से वनों की रक्षा करने के लिए जो है वो मनाया जाता है। इकतीस जुलाई को जो है वो पूरे विश्व में रेंजर दिवस मनाया जाता है। ये दिवस उन सभी व्यक्तियों के प्रति सम्मान के लिए मनाया जाता है जो कि किसके लिए सेवा करते हैं, किसकी रक्षा करते हैं, वन्य जीव की रक्षा करते हैं। अब विश्व रेंजर, रेंजर का मतलब क्या होता है? जो हमारे फॉरेस्ट गार्ड हैं उसकी भर्ती भी हिमाचल में आने वाली है, उसका नाम जो है वो चेंज कर दिया गया है, वन मित्र के नाम से जो है वो अब भर्ती होंगे। तो उन्हीं के लिए जो है वो क्या मनाया जाता है, विश्व रेंजर दिवस जो है वो मनाया जाता है। क्योंकि वो क्या करते हैं, हमारे प्राकृतिक संसाधन जो है, जो भी वनों से हमें चीजें मिलती हैं, उनको संरक्षण करने के लिए जो है वो अपना पूरा का पूरा जीवन लगा देते हैं। तो दो हज़ार सात में पहली बार जो है वो आठ रेंजरों की याद में जो है वो इसे मनाया गया था। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस देश की संसद में न्यायपालिका के अधिकार छीनने वाला बिल पास किया गया है? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन इस तरीके से आपका एग्जाम में बन सकता है। हाल ही में किस देश की संसद ने न्यायपालिका के अधिकार छीनने वाला बिल, बिल जो है वो बनाया है? तो देखिए इसका मतलब क्या है, कि संसद में एक ऐसा बिल पास हो गया कि अगर कोई न्यायपालिका न्याय करने में अगर कोई गलती करती है तो उस न्यायपालिका से ही क्या कर लिया जाए, उसका अधिकार जो है वो हटा लिया जाए ताकि वो न्याय कर ही ना पाए। तो कहाँ पे ये हुआ है? इजराइल में हुआ है। इजराइल की संसद में क्या हुआ है कि न्यायिक सुधार बिल को जो है वो थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया और उसके बाद उसमें चौंसठ सांसदों की जो है वो मंजूरी दी गई थी। और इसमें मुख्य रूप से क्या बताया गया था कि ये कानून जो है वो इजराइल के न्यायपालिका के अधिकार को सीमित कर देगा और जिससे सारी शक्तियां जो हैं वो किसके पास आ जाएंगी, सरकार के पास आ जाएंगी। तो इसमें क्या बताया गया है कि जो इजराइल में अभी कुछ टाइम पहले जो चौंसठ सांसदों ने एक मंजूरी दी है उसमें ये बताया गया कि अगर कोई न्यायपालिका किसी न्याय को एक गलत तरीके से अगर शो करती है तो उसकी शक्तियों को क्या कर दिया जाए, कम कर दिया जाए और वो शक्तियां किसके पास किसके पास आ जाएं, उस सरकार के पास आए। तो इजराइल में जो है ये चीज हुई है पहली बार। नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रीय शहीद स्मारक और रेलवे सुरक्षा के लिए राष्ट्रीय संग्रहालय का अनावरण कहाँ हुआ है? तो आपको बताना है यहाँ पर कि जो राष्ट्रीय शहीद स्मारक है और रेलवे सुरक्षा के लिए जो है वो एक संग्रहालय बनाया गया है, वो कहाँ पर बनने वाला है? तो लखनऊ में, यू पी में जो है ये बनेगा। रेलवे सुरक्षा बल यानी कि आर पी एफ, उसके जो हेड हैं वो कौन है? संजय चंद्र जी हैं। उन्होंने जो है इसको एक अप्रोच किया है ताकि एक राष्ट्रीय संग्रहालय जो है वो बनाया जाए, किसके लिए? राष्ट्रीय शहीद स्मारक और रेलवे की सुरक्षा के लिए। इसमें इस स्मारक में जो है वो उन्नीस सौ सत्तावन से लेके अब तक यानी कि दो हज़ार तेईस तक की बात की गई है, एक हज़ार दस सैनिक जो शहीद हुए हैं उनके नाम से जो है वो वहां पर क्या की गई, श्रद्धांजलि भी दी गई और इसका जो है वो अनावरण भी वहां पर किया गया। नेक्स्ट है, हाल ही में हेली समिट दो हज़ार तेईस, बिल्कुल अपडेटेड क्वेश्चन है आज का ये। और आर सी ए एस उड़ान पांच पॉइंट दो का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? ऐसा ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। अभी हिमाचल में जो नई भर्ती होने वाली है हिमाचल पटवारी की या फिर हिमाचल हाईकोर्ट का एग्जाम जो है वो आपका निकल चुका है, उसके तो आपके फॉर्म भी जो है वो भरने शुरू हो चुके हैं, तो उसमें उस तरीके का क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछा जा सकता है। इसमें क्या बताया गया कि हेली समिट दो हज़ार तेईस का आयोजन जो है वो कहां पर होगा? तो ये होगा आपका मध्य प्रदेश में। कहां पे होगा? मध्य प्रदेश में। अब एक और क्वेश्चन है, यानी कि किसके द्वारा इसको अप्रोच किया गया? तो केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री हैं और साथ में इस्पात मंत्री जो है, क्या नाम है उनका, ज्यो ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने जो है वो मध्य प्रदेश के खजुराहो में एक जगह है, वहां पर गुफाएं भी हैं, हेली शिखर सम्मेलन जो है दो हज़ार तेईस का क्या किया, उद्घाटन किया और साथ में एक सेवा ऐप लॉन्च किया जिसका नाम क्या रखा गया, उड़ान पाँच पॉइंट टू। ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद थोड़े से वन लाइनर क्वेश्चन भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए वन लाइनर क्वेश्चन में क्या बताया गया है, हाल ही में वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा बना है? यानी कि कहां पे, कल्चर फोरम में, जो दुनिया का एक कल्चर फोरम होता है उसमें एक सिटी को शामिल किया गया है, तो भारत की जो है वो बेंगलुरु सिटी को जो है वो शामिल किया गया। अंतरिक्ष शहर के नाम से भी हम इसको जानते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में नई दिल्ली में वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए हरित और सतत विकास एजेंडा पर दो दिवसीय जी ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन कौन कर रहा है? तो अभी दिल्ली में जो है ये आयोजन हुआ है जी ट्वेंटी का, किसके द्वारा किया गया है? नीति आयोग के द्वारा। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। और जी ट्वेंटी का भी अध्यक्ष किसको बनाया गया है? हमारे प्यारे भारत को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को यूनेस्को का एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार दो हज़ार तेईस जो है वो मिला है? तो किसको मिला है? ये रेलवे स्टेशन की बात कर रहे हैं, तो भायखला रेलवे स्टेशन किसको मिला है? भायखला रेलवे स्टेशन को जो है वो क्या मिला है? एशिया प्रशांत का सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार। यानी कि वहां पे जो है वो उन्होंने अपने कल्चर को क्या किया है, प्रिजर्व किया है, कल्चर को बचाया है और कल्चर को क्या कर रहे हैं वो प्रमोट कर रहे हैं एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, तो उनको इसके लिए जो है वो अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट है माइलस फ्रैंकलिन साहित्य पुरस्कार दो हज़ार तेईस किसको मिला है? तो शंकरी चंद्रन जी को ये जो है वो दिया गया है। इस तरीके के कुछ यूनिक क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। हाल ही में food delivery platform Swiggy, Swiggy से रिलेटेड क्वेश्चन है, आपके शहर में भी जो है वो जोमेटो और स्विगी है, वहीं से रिलेटेड क्वेश्चन है। उन्होंने जो है वो एक से ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए जो है वो किसी बैंक के साथ जो है वो साझेदारी की है। जैसे आप सभी जानते हैं, अगर हम अमेज़न की बात करें तो अमेज़न जो है वो आई सी सी आई बैंक के साथ जो है वो अपनी साझेदारी को बनाता है। वैसे ही अगर मैं योनो की बात करूं तो योनो एस बी आई के द्वारा साझेदारी करता है। वैसे ही जो हमारा एक स्विगी प्लेटफॉर्म है जिसे फूड डिलीवरी किया जाता है, उसने एक कोऑर्डिनेशन बनाई है किस बैंक के साथ क्रेडिट कार्ड को लॉन्च करने के लिए, वो बैंक का नाम है H D F C. H D F C bank के साथ जो है वो उसने एक समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशियाई युवा और जूनियर वेट लिफ्टिंग चैंपियन दो हज़ार तेईस का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो पूरे एशिया की बात की जा रही है, एशियाई युवा और वेट लिफ्टिंग चैंपियन, लेकिन जूनियर लेवल की दो हज़ार तेईस की जो है वो आपकी ग्रेटर नोएडा में जो है वो आपकी आयोजन जो है वो की जाएगी। उसके बाद है हाल ही में सीरिया में भारत के अगले राजदूत के तौर पर किसे नियुक्त किया जाएगा? तो इरशाद अहमद जो है वो उनका नाम है। ये सीरिया में जो है वो भारत के अब दो हज़ार तेईस से जो है वो नए राजदूत जो है वो बनेंगे। उसके बाद है हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने छह ई एम आर एस का उद्घाटन जो है वो कहां पर किया? तो राजस्थान में जो है वो इसका उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। उसके बाद एक रिपोर्ट आई थी दो हज़ार बाईस में कि किस देश की जनसंख्या जो है वो कितनी कम हो गई है, हमारी आठ लाख जो है वो कम हो गई है। कितनी कम होगी? आठ लाख जो है वो वहां की जनसंख्या कम हो गई है। तो एक रिपोर्ट आई थी किस देश की कम हो गई थी, जापान की जो है वो क्या हो गई थी, कम हो गई थी जनसंख्या। नेक्स्ट है हाल ही में किसने संयुक्त राष्ट्र के सामाजिक विकास के बासठवें सत्र की अध्यक्षता जो है वो की है? तो किसके द्वारा की गई है? रुचिरा कंबोज के द्वारा। एक संयुक्त राष्ट्र के सामाजिक विकास का एक सत्र जो है वो आयोजित किया जाता है, तो इसकी अध्यक्षता किसने की? रुचिरा कंबोज के द्वारा जो है वो की गई। तो ये हमारे Current Affair के जो है वो क्वेश्चन चले हैं साथ साथ में। अब इसके साथ जो चीज अभी मैंने आपको कवर करवाई, इसका बाइलैंग्वेज मोड जो है वो इंग्लिश में जो है वो आप यहाँ से स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि मैं अभी सिर्फ आपको हिंदी मीडियम में ही बता रहा हूँ। और यहाँ पे क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो इंग्लिश मीडियम में अप्रोच करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, तो हमारी जो पी डी एफ रहने वाली है वो हमारी बाइलैंग्वेज रहेगी, क्योंकि इसमें आपको इंग्लिश मीडियम का भी जो है वो सारा का सारा सिलेबस मिलेगा। जैसे मैंने सेबी की बात की थी, Security and Exchange Board of India उसके नाम से हम जानते हैं। उसके बाद रतन टाटा जी को जो है वो फर्स्ट उद्योग रत्न अवार्ड जो है वो महाराष्ट्र सरकार के द्वारा जो है वो दिया जा रहा है। तो ये सारी हमारी जो चीजें हैं वो आपको इंग्लिश मोड में भी मिलेंगी, एम सी क्यू की फॉर्म में भी आपको जो है वो देखने को मिलेंगी। ये हमारे वन लाइनर क्वेश्चन है सारे के सारे, जिसमें मैंने आपको आ, सारे ये चीजें कवर करवाई। अभी हाल ही में जो है वो एक युगे युगीन भारत जो है वो एक स्टार्ट होने वाला है म्यूजियम, उसकी लॉन्चिंग है। तो कहाँ पे बनने वाला है ये? नई दिल्ली में बनेगा। कितने ब्लॉक हैं? टोटल आठ ब्लॉक हैं, ये भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया। तो ये सारा हमारा जो है वो बाइलिंगुअल मोड में आपके लिए रहेगा। नेक्स्ट uh, इसके ऊपर मैं आपको कवर करवाऊंगा।
ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एशियाई विकास बैंक बिहार रोड्स प्रोजेक्ट के लिए जो है वो कितनी सहायता करेगा? तो दो सौ पचानवे मिलियन डॉलर की जो है वो सहायता करेगा। कौन करेगा? एशियाई विकास बैंक। तो A D B, A D B जिसको एशियाई विकास बैंक के नाम से हम जानते हैं, वो बिहार रोड प्रोजेक्ट के ऊपर जो है वो वर्क कर रहा है और लगभग कितने करोड़ की वो जो है वो हेल्प करेगा? दो सौ पैंसठ दो सौ पैंसठ किलोमीटर जो है वो राजमार्गों के लिए खर्च करेगा। कितने करोड़? दो सौ पचानवे मिलियन करोड़। तो दो क्वेश्चन आपके यहां से बनते हैं। पहला, कितनी दूरी के लिए? तो दो सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी के लिए कितने मिलियन डॉलर? दो सौ पचानवे मिलियन डॉलर जो है वो खर्च करेगा। अब आपको पता होना चाहिए कि भारत के जो है वो सड़क मंत्री कौन हैं। इसका आंसर जो है वो आप हमें कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार ने प्रारंभ में प्राण वायु देवता पेंशन योजना जो है वो शुरू की है। इसमें क्या बताया गया है, ये जो प्राण वायु देवता पेंशन योजना है इसमें पचहत्तर साल से अधिक उम्र वाले पेड़ों के लिए पेंशन स्कीम की शुरुआत की गई है। तो काफी बड़ी नई यूनिक और एक क्रिएटिव जो है वो एक थिंकिंग जो है वो यहाँ पर हरियाणा सरकार लेके आई है, जिन्होंने ये बताया है कि जो भी पचहत्तर साल से अधिक उम्र वाले पेड़ हैं उनको जो है वो एक टाइप की पेंशन जो है वो आ, शुरू की जाएगी और उस पेंशन का नाम क्या रखा है? प्राण वायु देवता पेंशन। ये पहला ऐसा राज्य है जिसने ये स्टार्ट की है, वो है हरियाणा। इस स्कीम के तहत जो है वो पचहत्तर साल से अधिक उम्र के पेड़ों की देखभाल और परवरिश करने वालों को पेंशन दी जाएगी। तो देखिए, अगर आप हरियाणा में रहते हैं, आपका भी आसपास अगर कोई वहां पे एक पेड़ है जो कि पचहत्तर साल से बूढ़ा हो चुका है, उसकी एज पचहत्तर साल से ज्यादा है, अगर आप उस पेड़ की देखभाल करते हैं तो हरियाणा सरकार आपको क्या देगी? फंड देगी, यानी कि आपको क्या मिलेगी? पेंशन मिलेगी। और ये पेंशन जो है वो क्या है आपकी पच्चीस सौ रुपए वार्षिक पेंशन जो है वो आपको दी जाएगी। तो काफी बड़ी और यूनिक एक स्कीम जो है वो हरियाणा सरकार ने लॉन्च की है। तो इस तरीके से आपके क्वेश्चन जो है वो बनेंगे। नेक्स्ट है, झारखंड के जमशेदपुर में देश के पहले हाइड्रोजन ईंधन उद्योग की जो है वो स्थापना की जाएगी। तो देखिए, देश का पहला हाइड्रोजन ईंधन उद्योग जो है वो कहां पर बनने वाला है? झारखंड के जमशेदपुर में। क्योंकि अभी जो है वो पेट्रोल और जो हमारे डीजल हैं, जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, वो हमारे डे बाय डे क्या हो रहे हैं, कम हो रहे हैं। हम धीरे धीरे इलेक्ट्रिक की तरफ जो है वो हम कंजर्व कर रहे हैं, अपने आप को चेंज कर रहे हैं। लेकिन कुछ टाइम के बाद जो है हम हमारा जो इंडिया है वो एक हाइड्रोजन की तरफ भी जो है वो एक अप्रोच जो है वो लेके जा रहा है। तो हाल ही में जो है वो भारत का पहला हाइड्रोजन ईंधन उद्योग जो है वो बनने वाला है झारखंड के जमशेदपुर में। और उसके लिए जो है वो जो भी आ, सेंटर की तरफ से जो आ, मंजूरी होती है वो मिल गई है। उसके बाद जो भी उसकी एक कमेटी बनाई गई थी उसके द्वारा भी मंजूरी मिल गई है। और इतने ये आप देख सकते हैं तीन सौ चौवन पॉइंट दो आठ करोड़ जो है इसके ऊपर जो है वो निवेश खर्च करने की जो है वो आ, फंड जो है वो उसको प्रोवाइड किया गया है। नेक्स्ट है, केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने चेन्नई में एक शुभारंभ किया है। उस शुभारंभ का नाम क्या है? R E C E I C, यानी कि resource efficiency circular economy industry coalition. तो इसकी जो है वो शुरुआत की है। अब ये है क्या एक्चुअल में, तो इसमें इन्होंने ये बताया है कि ये जो एक स्कीम इनके द्वारा लॉन्च की गई है, ये जो देश की बड़ी बड़ी कंपनियां हैं या फिर जो देश के बाहर की जो कंपनियां हैं वो उनके साथ क्या करेंगी, कॉर्पोरेट करेंगी, यानी उनको दोनों को मर्ज किया जा सकता है ताकि वो साथ में क्या करें, काम करें और अलग अलग तरीकों से जो है वो हमारी जो भी एक इनकम का सोर्स है उसको क्या करें, वो बढ़ाएं। तो ये छोटे और बड़े उद्योगों को जो है वो सभी को ये कवर करती है। उसके बाद क्या है, भारतीय महिला हॉकी टीम ने जो है वो अभी दो हज़ार तेईस में स्पेनिश हॉकी खिताब जो है वो जीत लिया है। तो बहुत बहुत बधाई है उन सभी को। और ये मैच जो है वो भारतीय महिला हॉकी ने टीम ने जो है वो स्पेन को तीन जीरो से हराकर जो है वो एक काफी बड़ी जीत जो है वो हासिल की है। उसके बाद भारत की जो हॉकी टीम की कप्तान है वो उनका नाम क्या है, सबिता। ये भी आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, जैसे कि रानी रामपाल जी को आप सभी जानते होंगे, तो वैसे ही जो भारत की कप्तान और अभी गोलकीपर हैं हॉकी टीम की महिला टीम में, तो उनका नाम है सबिता। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एम आई न्यूयॉर्क ने जीता U S T twenty league का पहला संस्करण। तो अभी एक क्रिकेट का जो है वो आ, आ, मैच जो है वो शुरू किया गया था U S T twenty league, उसमें जो है वो न्यूयॉर्क ने जो है ये सारी चीजें जो है वो कवर की हैं। न्यूयॉर्क ने जो है वो ये मैच जो है या फिर आप बोल सकते हैं कि इसका पूरा का पूरा सीजन जो है वो अपने कब्जे में कर लिया है, तो इनको ये जो है वो अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तमिलनाडु की जंडेरी नमकट्टी में जो है वो जंडेरी नमकट्टी, चेदीबुट्टा साड़ी और कन्याकुमारी मैटी केले को जो है वो क्या दिया गया है, जी I tag दिया गया है, यानी कि graphical index sorry geographical index जो है वो दिया जाता है। हमारे हिमाचल को भी मिला है, हिमाचल की कांगड़ा चाय को मिला है जी I tag tag. उसके बाद जो काला जीरा है हिमाचल में आ, काफी उगाया जाता है, तो उसको भी जी I tag जो है वो मिला है। तो उस तरीके से तमिलनाडु की जो जडेरी नमकट्टी है, वहाँ की चेदी बुड्ढा साड़ी है और कन्याकुमारी मैटी केला जो है उसको जी I tag जो है वो दिया गया है।
तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है। नेक्स्ट है, आर बी आई के इंडेक्स के अनुसार डिजिटल भुगतान में वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में जो है वो कितनी वृद्धि हुई है? तेरह पॉइंट चौबीस प्रतिशत की जो है वो वृद्धि की गई है। अब ये क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों बनता है? क्योंकि भारत दुनिया का पहला ऐसा देश बन चुका है जिसने डिजिटल में सबसे ज्यादा ट्रांजैक्शन की हो, यानी कि दुनिया में काफी जगह जो है वो डिजिटल अप्रोच को मान्यता दी जाती है। भारत जो है वो यू पी आई के माध्यम से जो है वो ट्रांजैक्शन करता है, लेकिन दो हज़ार तेईस की आई रिपोर्ट के अनुसार अगर हम बात करें तो दुनिया का पहला ऐसा देश बन चुका है जिसने सबसे ज्यादा ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की है, तो वो उस देश का नाम क्या है? इंडिया। और आर बी आई ने जो है ये बताया है कि डिजिटल भुगतान में जो है वो तेरह पॉइंट चौबीस परसेंट की क्या की गई है, बढ़ोतरी की गई है। नेक्स्ट, ये मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किया था, इंग्लैंड के किस क्रिकेटर ने अभी हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास जो है वो ले लिया है, तो स्टुअर्ट ब्राउन ब्राउन के द्वारा जो है वो घोषणा कर दी गई है। उसके बाद देखिए, इसरो ने किस देश के सात सैटेलाइट को P S L V C fifty six rocket से जो है वो लॉन्च किया है। अभी हाल ही में जो है वो इसरो के द्वारा चंद्रयान थ्री भी सक्सेसफुली लॉन्च हो चुका है। तो ये जो है वो इसरो ने सिंगापुर के साथ जो है वो समझौता किया था और उनकी एक सैटेलाइट थी सी फिफ्टी सिक्स जो इंडिया का एक रॉकेट है उससे जो है इसको लॉन्च किया गया है। कहां से लॉन्च किया गया है? श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है, वहां से जो है वो सिंगापुर के कितने सैटेलाइट, सात सैटेलाइट को जो है वो लॉन्च किया गया है। किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? P S L V P S L V C fifty six, इससे जो है वो इसको लॉन्च किया गया है। तो ये आपको जो है वो पता होना चाहिए। नेक्स्ट है, वर्ल्ड लंग्स कैंसर डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो एक अगस्त को जो है वो पूरे वर्ल्ड में जो है वो लंग्स कैंसर डे मनाया जाता है। अगर मैं सिर्फ कैंसर डे की ही बात करूं तो ये कब मनाते हैं? चार फरवरी को मनाते हैं। लेकिन अगर लंग्स कैंसर डे की बात की जा रही है तो एक अगस्त को जो है इसको मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्री ने उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम के मोबाइल ऐप मोबाइल ऐप को जो है वो लॉन्च किया है? तो भारत के जो शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान, उनके द्वारा जो है वो एक नई मुहिम जो है वो चलाई गई है, एक नया ऐप जो है वो लॉन्च किया गया है। ऐप का नाम क्या है? उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम। देखिए, मैंने पहले भी आपको बताया था कि इस इस चीज का मेन पर्पस क्या है, जो इंडिया की लिटरेसी रेट है उसको बढ़ाना है, यानी कि जो साक्षरता दर है भारत की उसको बढ़ाया जाएगा। नेक्स्ट है, पुणे में लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में जो है वो नरेंद्र मोदी जी को, जो कि भारत के प्रधानमंत्री हैं, उनको सम्मानित किया गया है। कहाँ पे सम्मानित किया गया? पुणे में सम्मानित किया गया। क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है, ये पुरस्कार जो है वो हर वर्ष एक अगस्त को जो है वो लोकमान्य तिलक की पुण्यतिथि पर दिया जाता है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को जो है वो दो हज़ार तेईस में अवार्ड मिला है और वो इस अवार्ड को पाने वाले कितने नंबर के व्यक्ति हैं? इकतालीसवें व्यक्ति हैं। तो ये क्वेश्चन आपसे बन सकता है। नेक्स्ट, हाल ही में अमेरिकी वित्त एजेंसी के उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? तो आपको बताना है कि अमेरिकी वित्त एजेंसी के अभी हाल ही में मुख्य कार्यकारी उप मुख्य कार्यकारी कौन बने हैं? तो निशा बिस्वाल जी को जो है क्या बनाया गया है? अधिकारी बनाया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय सेना ने कहां अमृत सरोवर का उद्घाटन किया है? देखिए इंडियन Army से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके लिए पूछा जा सकता है। तो हाल ही में जो भारत की Army है उन्होंने अरुणाचल प्रदेश में जो है वो अमृत सरोवर का जो है उद्घाटन किया है। अब ये चीज है क्या? तो देखिए इसमें बताया है कि भारतीय सेना ने अरुणाचल प्रदेश की कौन सी घाटी है? टेंगा घाटी है। टेंगा घाटी में जो है अमृत सरोवर जो है एक आ, बनाई है। अब इस अमृ, अमृत सरोवर का जो है वो मतलब क्या है? देखिए अमृत सरोवर का मतलब है जहां से आप, सरोवर का मतलब पानी और अमृत का मतलब जो है वो जिसको सभी पी सकें, ठीक है, यानी कि हमारे लिए अमृत है, ठीक है, उससे बढ़कर कुछ नहीं है। तो वैसे ही वहां पे एक प्रॉपर वे में एक पानी जो है वो वहां पे दिया जाता है, एक टाइप का झरना है, उसको साफ सफाई की है उसकी, तो उसका उद्घाटन जो है वो वहां पे भारतीय सेना के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्या है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सौराष्ट्र नर्मदा अवतरण सिंचाई योजना जो है उसको शुरू किया है, सॉरी कंप्लीट कर दिया है, स्टार्टिंग नहीं। तो गुजरात जो है वो ऐसा राज्य बना है जिसने नर्मदा अवतरण सिंचाई योजना जो है उसको पूरा कर दिया है। अब ये जो था प्रोजेक्ट जो है वो आ, मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल जी की सरकार ने जो है वो गुजरात में पूरा किया और इसको जो है वो अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा सत्ताईस जुलाई को जो है वो पूरे इस गुजरात को जो है वो समर्पित किया जाएगा, सॉरी किया गया है। उसके वन लाइनर की बात करते हैं। हाल ही में किस देश ने ताइवान देश के लिए तीन सौ पैंतालीस मिलियन डॉलर के सैन्य सहायता पैकेज की घोषणा की है? तो देखिए अमेरिका ऐसा देश है जो कि हर किसी की हेल्प करता है Army के लिए, सैनिक के लिए। तो ताइवान देश के लिए उसने जो है वो तीन सौ पैंतालीस मिलियन डॉलर की जो है वही हाल ही में क्या की है, ताइवान की हेल्प की है।
नेक्स्ट है, बाल श्रमिक विद्या योजना जो है वो किसके द्वारा शुरू की गई है? तो उत्तर प्रदेश यू पी के द्वारा, योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा शुरू की गई है। उसके बाद ये मैंने आपको बता दिया किस क्रिकेटर ने जो है वो अभी संन्यास लेने की घोषणा की है। इंग्लैंड के एक फेमस जो है वो आपके बॉलर हैं स्टुअर्ट ब्रॉड। हाल ही में किसने भारतीय कृषि सहकारी विपणन संघ के एम डी के रूप में जो है वो अतिरिक्त प्रभार जो है वो ग्रहण किया है? तो रितेश चौहान जी को जो है वो एक्स्ट्रा बर्डन जो है वो इसका दिया गया है। भारतीय कृषि कृषि सहकारी विपणन संघ का एम डी जो है वो उनको बनाया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार राज्य और एशियाई विकास बैंक ने जो है वो आ, एक समझौता किया है वहां की दो सौ पैंसठ किलोमीटर सड़कों को बनाने के लिए, तो दो सौ पचानवे मिलियन डॉलर जो है वो उसको दिए जाएंगे। ये भी मैंने आपको कवर कर दिया। उसके बाद शहरी सेवाओं के विस्तार के लिए जो है वो ए डी बी जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है वो किस राज्य के साथ दो सौ मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो राजस्थान वो ऐसा राज्य है। उसके बाद फ्रांसीसी लेखक की जो अभी हाल ही में मृत्यु हुई है, चौरानवे एज के थे, मिलान कुंडेरा जो है वो उनका नाम था। सौराष्ट्र नर्मदा अवतरण सिंचाई योजना जो है वो पूरी की पूरी हो चुकी है। सत्ताईस जुलाई को इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो है वो गुजरात में कर दिया गया है। उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी जो है वो सेमी सेमिकॉन इंडिया की जो है वो उद्घाटन किया है। किस राज्य में ये बन रहा है? सेमिकॉन इंडिया, तो ये गुजरात में हमारा बन रहा है। उसके बाद माइल्स फ्रैंकलिन साहित्य पुरस्कार दो हज़ार तेईस जो है वो किसको दिया गया है? शंकरी चंद्रन को दिया गया है। तो ये चीजें हम हमने जो है वो डिस्कस कर ली थी। इसके बाद ये हमारा जो है वो जो भी सेशन हमारा ये चल रहा है, ये हमारा अगस्त दो हज़ार तेईस का सारा का सारा करंट अफेयर आपको जो है वो देखने को मिलेगा। बाइलिंगुअल मोड में है। अब जो है आपके पास करंट अफेयर इंग्लिश मीडियम में रहेगा। इसकी पी डी एफ जो है वो आपको ऐप के माध्यम से जो है वो आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। ऐप आप डाउनलोड कर लीजिए, Vijaypath गवर्नमेंट एग्जाम ऐप जो है वो आप डाउनलोड कीजिए, वहां से आप जो है वो इसकी पी डी एफ जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं। अब इस पी डी एफ की खासियत क्या है ये चीज मैंने आपको पहले ही बता दी। वन लाइनर क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे और साथ में इसके साथ साथ आपको एम सी क्यू और जो डिस्क्रिप्शन वे में जो क्वेश्चन है वो भी आपको देखने को मिलेंगे। तो छोटा सा सेशन हमारा और बचा है, इसमें आपको बोला गया है Markarian four twenty one firing high energical particle jet जो है इसको जो है वो आ, रिसर्च जो है वो इसकी की गई है। एक खगोलीय पिंड है ये और इसको नासा के द्वारा जो है वो इसको ढूंढा गया है। एक्सरे पोलारिमेट्री एक्सप्लोरर के द्वारा जो है वो इसको खोजा गया है। नेक्स्ट है, पी एम ने भारत चिप बनाने का उद्योग का केंद्र जो है वो कहां पर बनाया? अभी अभी जस्ट एक मिनट पहले ही मैंने अभी आपको क्वेश्चन बताया, सेमिकॉन इंडिया जो है वो कहां पे बन रहा है? गुजरात में बन रहा है, जो कि चिप्स बनाएगा, चिप्स यानी कि सेमीकंडक्टर जो है वो वहां पर बनाएगा। और ये आ, जो है आ, किस पर्पस के लिए यूज किया जाता है? हमारे लैपटॉप्स या कंप्यूटर की जितनी भी डिजिटल वे में हम चीजों को उपयोग में लेके आते हैं, उनकी जो चिप्स हैं वो सारी की सारी सेमीकंडक्टर से बनाई जाती हैं। तो भारत में जो है वो पहला उद्योग जो है वो कहाँ पर बन रहा है? गुजरात में जो है वो बन रहा है। उसके बाद है, लोकसभा में खनन विधेयक पारित होते ही लिथियम की खोज में जो है वो तेजी कर दी गई है। अभी दो हज़ार तेईस में जो है वो खनिज विधेयक जो है वो विधेयक पारित हुआ है अभी, तो लिथियम की खोज को जो है वो और ज्यादा जो है वो सर्चिंग में जो है वो आ, उसकी स्टार्ट कर दी गई है, क्योंकि लिथियम सिर्फ वही निकाल सकता है जिसके पास उसका क्या दिया जाता है, लाइसेंस दिया जाता है। अब लिथियम का उपयोग, लिथियम को सबसे ज्यादा एक्सट्रैक्ट इसलिए इसके लिए किया जाता है क्योंकि उसका उपयोग जो है वो किसके लिए करते हैं, बैटरी को बनाने में। जो भी मोबाइल फोन की बैटरीज हैं, हमारी लैपटॉप्स की बैटरी हैं, या फिर जो भी व्हीकल्स की बैटरी है, उनमें हम यूज करते हैं। लेकिन वो बैटरी एक लॉन्ग लाइफ तक अगर हमारे साथ वो एक कॉम्बिनेशन बना के चले तो उसमें लिथियम डाला जाता है। तो लिथियम की खोज तो काफी पहले हो चुकी थी, उसको जो निकाला जाता था इंडिया में काफी पुराने टाइम से निकालते हैं, लेकिन अब इंडिया ने क्या स्टार्ट किया है, इलेक्ट्रिक व्हीकल स्टार्ट किए हैं। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल को लॉन्ग लाइफ के लिए अगर चलाना है, उनकी बैटरी ताकि खराब ना हो, लॉन्ग लाइफ के लिए अगर वो चले, तो इसका मतलब है उसमें मुख्य रूप से क्या डालना पड़ेगा, लिथियम डालना पड़ेगा। तो उसकी एक्सट्रैक्शन को जो है वो और ज्यादा तेज कर दिया गया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय में अभी जो है वो छह सौ मिलियन साल पुरानी जो है वो नदी की बूंदें जो है वो आ, मिली हैं, ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। ये क्वेश्चन जो है वो आपके हाई लेवल एग्जाम में जो है वो पूछा आ, जा सकता है। उसके बाद भारतीय गोल्फर ब्रिटिश ओपन ने रचा है इतिहास अभी, क्योंकि उन्होंने अमेरिकी खिलाड़ी के साथ संयुक्त जो है वो एक आठवां स्थान जो है वो उन्होंने क्या किया है, हासिल किया है, और शानदार प्रदर्शन जो है वो उनका इस टूर्नामेंट में जो था वो रहा था। उसके बाद भाईखला रेलवे स्टेशन जो कि आपका मुंबई में पड़ता है, इसको दो चौबीस जुलाई को यूनेस्को का एशिया प्रशांत का जो है वो विरासत पुरस्कार जो है वो इसको मिला है और दो हज़ार बाईस में जो है वो इसे घोषित किया गया था। अभी दो हज़ार तेईस में चौबीस जुलाई दो हज़ार तेईस में इसको यूनेस्को के द्वारा जो एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार है उससे इस रेलवे स्टेशन को जो है वो सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, सॉरी ये तो आपका न्यूज की फॉर्म में ही एक क्वेश्चन है। उसके बाद नेशनल माउंटेन क्लाइंबिंग डे जो है वो कब मनाते हैं? तो एक अगस्त को जो है ये पूरे आ, <clears throat> Bharat में जो है वो मनाया जाता है। उसके बाद अभी हाल ही में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए बार बार क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि भारत के द्वारा कौन सा ऐसा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है जो कि क्या करे, लिटरेसी रेट को बढ़ाए। तो कौन सा कौन सा ऐप है? वो है हमारा उल्लास ऐप। कौन सा ऐप है? उल्लास ऐप है। नेक्स्ट क्या है? उसके बाद हाल ही में बारसा में डब्ल्यू टी ए का खिताब किसने जीता है? तो इगा सिबिटिक के द्वारा जो है ये जीता गया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किसे स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट लिमिटेड के तहत हंड्रेड इलेक्ट्रिक बसें जो है वो दी जाएंगी। अभी कुछ टाइम पहले न्यूज़पेपर में भी काफी ज्यादा ये आया था क्योंकि स्मार्ट सिटी का प्रोजेक्ट चला है, हिमाचल में भी स्मार्ट सिटी है, धर्मशाला है, तो उसको भी जो है वो बसें जो है वो मिलेंगी। लेकिन अभी बसें जो है वो सौ इलेक्ट्रिक बसें किसको मिलेंगी? जम्मू को मिलेंगी। किसको मिलेंगी? जम्मू को मिलेंगी, ताकि वो क्या कर सके, एक अच्छी पहल की जो है वो शुरुआत वहां से कर सके, एक स्मार्ट सिटी के रूप में जो है वो और ज्यादा उभर कर वो आए। अब ये बसें जो है वो किसके द्वारा बनाई गई हैं? टाटा लिमिटेड के द्वारा जो है ये बसें बनाई गई हैं। उसके बाद थोड़े से एम सी क्यू के ऊपर डिस्कस करेंगे, आ, आ, उसके बाद वन लाइनर के ऊपर फोकस करेंगे। तो राष्ट्रीय आपको बोला है मैंग्रोव पारिस्थितिक तंत्र के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो देखिए छब्बीस जुलाई को जो है वो ये मनाया जाता है। और छब्बीस जुलाई किसके लिए है? हमारे वनों को महत्व देने के लिए। जरूरी नहीं है कि जिस दिन हमारा कोई एक स्पेशल डे है उसी दिन आप उस चीज को पूरा करें। पूरा जो इंडिया है, जो पूरा भारत है, वो क्या है, हमारी ही पूरा हमारा ही एक प्यारा भारत है, तो उसकी उसके संरक्षण के लिए हर दिन जो है वो हमें आगे रहना है। उसके बाद क्या है, हाल ही में जो लोकसभा के अध्यक्ष हैं ओम बिरला, उन्होंने जो है वो एक नया विधानसभा भवन जो है उसका एक स्थापना जो है वो की है, उद्घाटन किया है। कहाँ पर है? असम में। तो असम का नया विधानसभा भवन जो है वो बनने वाला, उसका उद्घाटन जो है वो किसके द्वारा किया गया है? अध्यक्ष जो है लोकसभा के ओम बिरला के द्वारा इनका उद्घाटन जो है वो किया गया है। देखिए अब इसमें क्या बोला गया, ओम बिरला ने एक लाइन कही थी कि किसी भी राज्य विधानसभा का भवन सिर्फ एक भवन नहीं है, ये लोकतंत्र का क्या है, मंदिर है। यानी कि लोकसभा में जो भी चीजें, जो भी प्रोजेक्ट, जो भी डीलिंग वहां पे की जाती है वो भारत का क्या है, भारत के प्रत्येक जनता, जो भी वहां पे आदमी भारत की हर एक आदमी के लिए जो है वो ये चीजें जो है वो बनाई जाती हैं। तो एक नया विधानसभा भवन जो है वो असम में जो है वो शुरू किया गया है। ए पी जे अब्दुल कलाम के द्वारा एक पुस्तक जो है वो लिखी गई थी, memories never die. Memories never die का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? अमित शाह जी के द्वारा, जो कि भारत के गृह मंत्री हैं, सहकारिता मंत्री हैं, उनको उन्होंने जो है वो इस पुस्तक का क्या किया है, विमोचन किया है। अगर मैं ए पी जे अब्दुल कलाम की बात करूं, इसरो में जो है वो सबसे ज्यादा योगदान इनका रहा था। रोहिणी वन जब भारत ने लॉन्च किया था उस टाइम में सबसे ज्यादा योगदान जो है वो ए पी जे अब्दुल कलाम का रहा था। भारत के एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति जो कि साइंस स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं, मतलब कि एक साइंस फील्ड को जो है वो अपना करियर उन्होंने बनाया था। इलेवेंथ नंबर के जो हैं वो क्या थे, इलेवेंथ नंबर के क्या थे, ये हमारे भारत के प्रेसिडेंट जो हैं वो रहे थे। उसके बाद है अभी हाल ही में मुख्यमंत्री कमांड सेंटर और सी एम डैशबोर्ड का उद्घाटन कहाँ किया गया है? यू पी में जो है वो इसका उद्घाटन जो है वो किया गया है। उसके बाद थोड़े से वन लाइनर क्वेश्चन के ऊपर फोकस करेंगे। दूरसंचार विभाग के सचिव का अंतरिक अतिरिक्त प्रभार जो है वो किसे दिया गया है? अपूर्व चंद्रा, ये भी मैंने आपको बता दिया। मेमोरीज नेवर डाई, ये भी किसको आ, किसने इसको लॉन्च किया है? तो अमित शाह जी के द्वारा जो है वो लॉन्च किया गया है। उसके बाद है राज्य सरकार उफनती नदियों के पानी को सूखे खेतों तक पहुंचाएगी। ऐसी कौन सी राज्य सरकार है जो कि नदियों के पानी को कहां तक पहुंचाएगी? सूखे खेतों तक पहुंचाएगी। वो राज्य सरकार का नाम है उत्तर प्रदेश। जो वहां के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उनके द्वारा ये मुहिम जो है वो चलाई गई है। उसके बाद है स्मृति ईरानी ने अभी हाल ही में G twenty G twenty empower शिखर सम्मेलन का जो है वो उद्घाटन किया है। कहां पर है ये? ये है आपका गांधीनगर में, गांधीनगर गुजरात में जो है वो इसकी शुरुआत की गई है। उसके बाद हाल ही में किसके द्वारा डल झील पर अपने पहले फ्लोटिंग स्टोर का उद्घाटन किया गया है? तो अमेज़न इंडिया के द्वारा जो है इसका उद्घाटन किया गया है। डल झील कहाँ पर है? तो डल झील हिमाचल में जो है वो आपके डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा धर्मशाला में है। उसके बाद है हाल ही में किस विश्वविद्यालय ने तो अमेरिकी विश्वविद्यालयों के साथ एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए हैं, यानी कि एक को, एक डील जो है वो मुंबई विश्वविद्यालय के साथ की गई है अमेरिका विश्वविद्यालय के द्वारा। नेक्स्ट है शिक्षा मंत्रालय और किस मंत्रालय ने नई दिल्ली में विभिन्न प्रतिष्ठित संगठनों और संस्थानों के साथ एक सौ छह सहमति ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए हैं। तो भारत का जो कौशल विकास मंत्रालय है उसके द्वारा जो है वो एक सौ छह ज्ञापनों के ऊपर जो है हस्ताक्षर किए गए हैं ताकि हमारे भारत को एक स्किल इंडिया की फॉर्म में जो है वो उभारा जा सके। उसके बाद है त्रिपुरा की अस्मिता डे ने जूनियर एशियन जूडो चैंपियनशिप में जो है दो हज़ार तेईस में अभी हुई है, कौन सा पदक जीता है? तो गोल्डन स्वर्ण पदक जो है वो उनको दिया गया है। उसके बाद है आचार संहिता के उल्लंघन के लिए हरमनप्रीत कौर को कितने अंतर्राष्ट्रीय मैचों के लिए निलंबित कर दिया गया है? तो भारत की क्रिकेट की खिलाड़ी हैं, दो इंटरनेशनल मैच के लिए जो है वो इनको बैन कर दिया गया है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है आज की इस क्लास का, किसने टेम्पियर ओपन दो हज़ार तेईस में जीत के साथ चौथा ए टी पी चैलेंज टाइटल जीता है? तो उनका नाम क्या है? सुमित नांगल। तो आज की जो हमारी ये Current Affair की क्लास रही जिसमें हमने दो हज़ार तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस का जो है वो Current Affair discuss किया। इसमें हमने डिटेल वाइज क्वेश्चनों को पढ़ा, उसके साथ साथ एम सी क्यू और उसके बाद वन लाइनर क्वेश्चन को हमने डिस्कस किया। ये हमारी जो पी डी एफ रहेगी ये आपके लिए बाइलैंग्वेज फॉर्म में है, क्योंकि मैंने सिर्फ अभी आपको हिंदी मीडियम में ही करवाई है, इंग्लिश मीडियम में भी आपको ये पी डी एफ जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। Vijaypath ऐप जो है वो आप डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से, साथ में जो भी हमारे ग्रुप्स हैं उनको भी आप ज्वाइन कीजिए। हिमाचल की जल्द ही पटवारी की भर्ती भी आपकी आने वाली है, उनके लिए भी आपके आज के क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। वीडियो को शेयर आप जरूर करें। जल्दी ही एक नेक्स्ट सेशन के साथ हम आपसे जुड़ेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।